नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों आज हमारे पास अवेलेबल है मोटोरोला की तरफ से latest launch moto g82 5g, जिसका इफेक्टिव प्राइस स्टार्ट होता है दोस्तों नाइनटीन थाउजेंड ट्रिपल नाइन से। तो चलिए आज के इस वीडियो में देखते हैं दोस्तों कि कैसा है ये मोटोरोला का g82 5g, क्या क्या फीचर्स हमको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं और क्या आपको लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइस में इस फ़ोन को कंसिडर करना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं moto g82 5g के क्विक Unboxing के साथ। दोस्तों बॉक्स में सबसे पहले है ये डिवाइस, जहां पर ये transparent back cover already applied है। फिलहाल के लिए मैं इसको साइड में रख रहा हूं, देखता हूं बॉक्स के कुछ और कंटेंट। एनवलप में दोस्तों कुछ डॉक्यूमेंटेशन और एक सिम इजेक्टर टूल हमें देखने को मिल रहा है। इसके बाद दोस्तों है चार्जर जो कि आता है 33 वॉट के आउटपुट रेटिंग के साथ में, और लास्ट में एक टाइप सी डेटा केबल। और दोस्तों ये है moto g82। तो सबसे पहले तो मैं इसका जो ट्रांसपेरेंट बैक कवर है इसको हटा देता हूँ। यहाँ पे जो क्वालिटी है दोस्तों ट्रांसपेरेंट बैक कवर का, ये हमें अच्छा देखने को मिलता है मोटोरोला के डिवाइसेस में, तो ये भी अच्छी क्वालिटी का ही मुझे देखने को मिल रहा है। चलिए मैं इसको रखता हूँ साइड में। और अब आप देख सकते हैं दोस्तों ये है moto g82 का फर्स्ट लुक। दोस्तों फर्स्ट इंप्रेशन तो काफ़ी इंप्रेसिव देखने को मिल रहे हैं डिवाइस के। इनफैक्ट अगर मैं बात कर रहा हूँ हैंड्स ऑन ग्रिप की तो ये भी काफ़ी अच्छा है और हैंड्स ऑन फील भी दोस्तों काफ़ी प्रीमियम देखने को मिल रहा है। तो डिज़ाइन पे तो काफ़ी अच्छा काम किया है मोटोरोला ने दोस्तों। ये रियर साइड से हमको देखने को मिलता है ग्लॉसी बैक पैनल के साथ में। हालांकि जब आप इसे फील करते हैं तो ये आपको थोड़ा सा मैट फिनिश के साथ में देखने को मिलेगा। तो हाँ, बहुत ही कम फिंगरप्रिंट मैग्नेट आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों वेट की, तो वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है। इनफैक्ट मैं कह सकता हूँ कि ये काफ़ी लाइट वेट फ़ोन है। ऑलमोस्ट दोस्तों 175 ग्राम के वेट के साथ में आपको ये देखने को मिलता है। और अगर मैं बात कर रहा हूँ थिकनेस की, तो वो भी काफ़ी कम है। जी हाँ, सिर्फ 7.9 एम एम की थिकनेस के साथ में आपको ये डिवाइस देखने को मिल रहा है। तो डिज़ाइन में सच में मोटोरोला ने काफ़ी अच्छा काम किया है। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों फ्रंट साइड की, तो यहाँ से सबसे पहले तो मैं ये फिल्म को रिमूव करता हूँ। और अब आपको बता दूँ कि यह फ़ोन हमें देखने को मिलता है एक पंच होल डिस्प्ले के साथ में, जहाँ पे दिया गया है 6.6 इंचेस का स्क्रीन साइज़।
Hello, Moto.
तो चलिए अब मैं जल्दी से इस फ़ोन को सेटअप करता हूँ और फिर बात करते हैं थोड़ी सी और डिटेल में इसी डिवाइस के बारे में। और दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि डिवाइस हो चुका है कंप्लीट सेटअप और हम आ गए हैं इसके होम स्क्रीन पे। और डिवाइस ऑन करते ही दोस्तों हमको देखने को मिलता है यहाँ पर एक अमेजिंग सा डिस्प्ले। सबसे पहले आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे दिया गया है 6.6 इंचेस का एक पी ओलेड डिस्प्ले जो कि आता है फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में। और दोस्तों ये एक 10 बिट डिस्प्ले है, तो नो डाउट यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग होने वाला है। इसको थोड़ा सा और टेस्ट करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप ये भी देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे जो बेजल साइज़ है वो हमें काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट हेड और चिन का साइज़ भी आप देख सकते हैं जो कि काफ़ी नैरो दिया गया है और इसीलिए मोटोरोला ऐसे कह रहा है बॉर्डरलेस डिस्प्ले। तो हाँ, फ़ोन का डिज़ाइन और डिस्प्ले अभी तक तो मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप वीडियो में भी देख सकते हैं डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है, जो कलर्स हैं वो काफ़ी वाइब्रेंट हमको देखने को मिल रहे हैं। और पी ओलेड डिस्प्ले दोस्तों हमने मोटोरोला के पहले भी काफ़ी सारे डिवाइसेस में देखा है, इनफैक्ट काफ़ी सारे फ्लैगशिप फोन्स में देखा है।
तो वहाँ पे भी डिस्प्ले का परफॉर्मेंस हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और कुछ ऐसा ही डिस्प्ले आपको दोस्तों moto g82 में भी देखने को मिल रहा है। तो डिस्प्ले दोस्तों काफ़ी इंप्रेसिव देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट ब्लैक लेवल्स भी आप देख सकते हैं जो कि काफ़ी डीप हैं। और हाँ, अगर मैं बात करता हूँ ब्राइटनेस की तो मैंने इसे आउटडोर में भी चेक किया और वहाँ पे भी मुझे डिस्प्ले से कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिले। और अगर मैं डिफरेंट व्यूइंग एंगल से इसको देखने की कोशिश करता हूँ तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं बिल्कुल प्रॉपर डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों स्क्रीन रिफ्रेश रेट की, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। मतलब यहाँ पर डिस्प्ले क्वालिटी तो अच्छा है ही, इनफैक्ट ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ भी है और ये आपको मिलता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। और दोस्तों अब बात की जाए फ़ोन की यूआई की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि मोटोरोला के डिवाइस है दोस्तों और हम जानते हैं कि मोटोरोला के सारे डिवाइस आपको नियर टू स्टॉक एंड्रॉइड के साथ में देखने को मिलते हैं, जहाँ पे कोई भी ब्लोटवेयर नहीं होता, कोई भी एड्स वगैरह आपको देखने को नहीं मिलते हैं। जी हाँ, मोटोरोला के यहाँ पर आपको माई you x you आई देखने को मिल रहा है। और दोस्तों अभी ये काम कर रहा है एंड्रॉयड ट्वेल्व के साथ। दोस्तों बात की जाए फ़ोन के परफॉर्मेंस की, तो आपको बता दें कि यह फ़ोन आता है स्नैपड्रैगन 695 चिपसेट के साथ में और ये चिपसेट दोस्तों हम ऑलरेडी काफ़ी सारे डिवाइसेस में टेस्ट कर चुके हैं। इनफैक्ट मोटोरोला का आपको मोटो जी सेवेंटी वन भी देखने को मिल रहा था, वहाँ पे भी यही चिपसेट हमने देखा था। तो चिपसेट नो डाउट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्टेबल परफॉर्मेंस हमको देखने को मिलता है। बेंचमार्क स्कोर की बात करते हैं तो वो भी करीब चार लाख से ऊपर के आपको देखने को मिलेंगे। और अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इस प्राइस रेंज की, लगभग बीस हज़ार रुपये के प्राइस रेंज की, तो दोस्तों एक पावरफुल फाइव जी चिपसेट है जहाँ पर हमें काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। गेमिंग की बात करते हैं, बीजीएमआई को भी हमने ट्राई किया है यहाँ पर और इस डिवाइस में भी मैंने काफ़ी अच्छे खासे समय पर बीजीएमआई को प्ले किया, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था दोस्तों। और ये गेम प्ले भी आप देख पा रहे होंगे, मुझे इसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा लगा। अगर हम बात कर रहे हैं एसफॉल्ट नाइन जैसे गेम की, तो वहाँ पे भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। वैसे हम जानते हैं कि स्नैपड्रैगन के चिपसेट एसफॉल्ट नाइन और बीजीएमआई के लिए काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज़ होते हैं। स्पेशली अगर मैं बात कर रहा हूँ सिक्स नाइन्टी फाइव की, तो ये काफ़ी अच्छा यहाँ पर रन कर रहा था। मुझे परफॉर्मेंस में ऐसे कोई भी इशू देखने को नहीं मिले हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर U M C P storage type का यूज़ किया गया है। L P D D R four X RAM के साथ में आपको रैम बूस्ट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। और हाँ दोस्तों, क्योंकि ये फाइव जी फ़ोन है तो ये बताना ज़रूरी है कि यहाँ पर आपको थर्टीन फाइव जी बैंड का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है दोस्तों मोटोरोला के डिवाइसेस में, जहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फाइव जी बैंड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और अब बात आती है दोस्तों कैमरा की, तो आपको बता दें ट्रिपल गियर कैमरा सेटअप यहाँ पे दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है दोस्तों। यहाँ पर आपको ओ I S का सपोर्ट भी देखने को मिलता है इसके प्राइमरी सेंसर में। इसके बाद 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर दिया गया है। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं दोस्तों, तो यह है 16 मेगापिक्सल का। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों इस फोन का camera UI, typical Motorola style का आपको कैमरा यूआई देखने को मिलता है, जैसा कि हम ऑलरेडी काफ़ी सारे डिवाइस में देख चुके हैं। यहाँ पर आपको मोर के ऑप्शन में काफ़ी सारे मोड्स और देखने को मिल जाते हैं, इनको भी टेस्ट करेंगे, लेकिन पहले कुछ इमेजेस मैं यहाँ पर ले लेता हूँ और देखता हूँ कि कैसा प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस है।
moto g82 का। और दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ इमेजेस ली जो कि ऑटो मोड में ली गई हैं और आप इमेजेस देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी आपको डिटेलिंग यहाँ पर देखने को मिल जाती है। कलर टोन भी दोस्तों काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे कुछ और इमेजेस देख सकते हैं, काफ़ी शार्प कलर की कैप्चर कर लेता है और जो पिक्चर की क्वालिटी है दोस्तों ये भी मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे भी फर्स्ट इंप्रेशन दोस्तों काफ़ी अच्छा है इमेजेस का, आप देख सकते हैं। कुछ और इमेजेस मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन इससे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों वीडियो की। वीडियो में दोस्तों 1080 पिक्सल्स पे आप 60 एफपीएस रिकॉर्ड कर सकते हैं, यही मैक्सिमम ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। स्नैपड्रैगन 695 4K को सपोर्ट नहीं करता है, तो इस डिवाइस में भी आप 4K record नहीं कर सकते हैं। लेकिन हाँ दोस्तों ये वीडियो आप देख सकते हैं जो कि रिकॉर्ड किया गया है 1080 पिक्सल्स के साथ में 60 एफपीएस पे ये रिकॉर्ड किया गया है, तो वीडियो क्वालिटी नो डाउट काफ़ी अमेजिंग हमको देखने को मिल रही है। वैसे दोस्तों एक और बात यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि मैं चल रहा हूँ लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं वीडियो कितनी ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि यहाँ पर आपको OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और ये आप देख सकते हैं काफ़ी प्रॉपरली काम कर रहा है। और दोस्तों कुछ और इमेजेस भी देख सकते हैं जो कि हमने इस फ़ोन के रियर और फ्रंट कैमरे से कैप्चर करी हैं और इमेजेस दोस्तों सच में मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही हैं। चाहे मैं बात करता हूँ यहाँ पर डिटेलिंग की, चाहे आप यहाँ पर डायनेमिक रेंज की बात कर लीजिए, वो भी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा प्रॉपर आपको देखने को मिल रही है। सैचुरेशन भी दोस्तों काफ़ी अच्छी है, तो इमेजेस दोस्तों मुझे तो काफ़ी इंप्रेसिव देखने को मिली हैं। मैं इसे और ज़्यादा टेस्ट करना चाहूँगा, कुछ और फ़ोन के साथ मैं कंपैरिजन भी करना चाहूँगा। उन वीडियोस के लिए आप स्टे ट्यून कर सकते हैं चैनल पे। फ्रंट कैमरा दोस्तों आपको 16 मेगापिक्सल का देखने को मिल रहा है और यहाँ पे भी आप कुछ इमेजेस देख सकते हैं, ये भी मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिली। बात करते हैं दोस्तों बैटरी की, तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है जो कि सपोर्ट करता है 33 वॉट का फास्ट चार्जिंग। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की, तो डिस्प्ले के बारे में तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि यहाँ पर पी ओलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है। एक 10 बिट डिस्प्ले है तो कलर्स वगैरह आपको काफ़ी शार्प देखने को मिलेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग डिस्प्ले है दोस्तों इस डिवाइस का। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों साउंड एक्सपीरियंस की, तो ये भी काफ़ी अमेजिंग था क्योंकि यहाँ पर आपको ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं जिनका साउंड क्वालिटी एक्चुअल में काफ़ी अच्छा सुनने को मिला। इनफैक्ट ये काफ़ी ज़्यादा लाउड भी था। तो यहाँ पर मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस दोस्तों काफ़ी अच्छा होने वाला है। अगर आप इस डिवाइस को मल्टीमीडिया के लिए लेना चाहते हैं तो वहाँ पे भी आप निराश नहीं होंगे। सिक्योरिटी की बात करते हैं दोस्तों, तो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और इसका परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं अच्छा आपको देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पर क्योंकि ओलेड पैनल दिया गया है तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होता तो ये और अच्छा हो सकता था। इसके अलावा दोस्तों यह फ़ोन I P fifty two certified है। यहाँ पर हमें एन एफ सी का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और दोस्तों यह फ़ोन थिंक शील्ड की सिक्योरिटी के साथ में भी हमको देखने को मिल रहा है। तो कुल मिला के दोस्तों ये काफ़ी अच्छा डिवाइस है मोटोरोला की तरफ से। हालांकि अगर इसका प्राइस थोड़ा सा और कम होता, लगभग अट्ठारह साढ़े अठारह हज़ार रुपये का प्राइस अगर ये आपको आफ्टर डिस्काउंट देखने को मिलता तो मुझे लगता है कि ये और अच्छा वैल्यू फॉर मनी डिवाइस हो सकता था। मेरा मानना दोस्तों यही था इस डिवाइस के बारे में। बाकी आप जरूर बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं। तो बस दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसी और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।